हेलो फ्रेंड्स, आज एक बार फिर मैं आपके लिए स्टोरी लाया हूँ जिसकी हेल्प से आप बहुत ही इजी वे में इंग्लिश सीखते हो, जहाँ स्टोरी के थ्रू इंग्लिश ट्रांसलेशन के रूल के साथ साथ स्टोरी में यूज हुए टफ वर्ड की हिंदी मीनिंग भी अलग से सीखते हैं, जिससे कि आपकी vocabulary भी स्ट्रांग हो सके और englishgrammar से रिलेटेड कंफ्यूजन भी दूर हो सके। एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल asks english पर, जहां आपको अलग-अलग तरीकों से इंग्लिश सिखाया जाता है, वो भी हिंदी के हेल्प से। सो स्टार्ट करते हैं आज की story, the lion and the cows. एक समय की बात है, वंस अपॉन अ टाइम, जंगल में चार गाय रहती थी। There lived four cows in a forest. Live means रहना होता है और सेंटेंस में बीते हुए समय की बात हो रही है, मतलब पास्ट टेंस की बात हो रही है, इसलिए यूज करेंगे वर्ब की सेकेंड फॉर्म का, lived. Once upon a time there lived four cows in a forest. एक समय की बात है, जंगल में चार गाय रहती थी। हर दिन वे एक साथ चरते थे। Every day they use to graze together. चरना की इंग्लिश होती है ग्रेज। यहाँ पर चारों गाय की बात हो रही है, इसलिए यूज करेंगे दे का। Every day, every day they use to graze together. हर दिन वे एक साथ चरते थे। वे बहुत करीबी दोस्त थे। They were very close friends. करीबी दोस्त का मतलब होता है जो आपके हर सुख और दुख दोनों में साथ दे, और इसे इंग्लिश में कहते हैं क्लोज फ्रेंड्स। और यहाँ पर दे होने के कारण वर का यूज हुआ है। वाज का यूज करना गलत होगा क्योंकि आई, ही, सी, इट और सिंगुलर पर्सन के साथ वाज का यूज किया जाता है, जबकि वी, यू, दे और प्लूरल पर्सन के साथ वर का यूज किया जाता है। और इस सेंटेंस में दे का यूज के कारण वर का यूज किया गया है। They were very close friends, वे बहुत करीबी दोस्त थे और ज़रूरत के समय और ज़रूरत के समय हमेशा एक दूसरे के साथ खड़े रहते थे। And always stood by each other in a time of need. खड़ा होने की इंग्लिश स्टैंड होती है, जिसका सेकेंड, सेकेंड फॉर्म स्टूड होगा। एंड ज़रूरत की इंग्लिश होती है need. Always stood by each other in a times of need. और ज़रूरत के समय हमेशा एक दूसरे के साथ खड़े रहते थे। जब भी कुछ जंगली जानवरों ने उन पर हमला करने की कोशिश की, वेन एवर, जब भी, whenever some wild animals try to attack them, वे सभी एकजुट हो जाते। All of them got together. यहाँ पर वर्ड है जंगली जानवरों, जिसका इंग्लिश मीनिंग होता है वाइल्ड एनिमल्स। और कोशिश करना की इंग्लिश होती है ट्राई, जिसका भी टू होगा ट्राइड। और हमला करने की इंग्लिश होती है अटैक।
जब भी कुछ जंगली जानवरों ने उन पर हमला करने की कोशिश की, whenever some wild animals try to attack. यहाँ पर दो वर्ब हैं, एक है ट्राई और दूसरा है अटैक। एक्चुअली ट्राई हमारा मेन वर्ब है, इसलिए इसका भी टू लिया गया है, मतलब ट्राई से ट्राइड हो गया है। लेकिन अटैक, अटैक हमारा इन्फिनेटिव वर्ब है, इसीलिए इसके साथ केवल टू का यूज करेंगे, मतलब वर्ब की फॉर्म में केवल में कोई चेंजिंग नहीं आएगा, वर्ब की फॉर्म में कोई चेंजिंग नहीं आएगा, सिंपली टू अटैक। जब भी किसी सेंटेंस, सेंटेंस में एक से ज़्यादा वर्ब हो, मतलब किसी सेंटेंस में आपको दिखे कि एक से ज़्यादा वर्ब है, तो हम मेन वर्ब को टेंस के अकॉर्डिंग चेंज करते हैं, बाकी अदर वर्ब के साथ केवल टू लगा देते हैं, जिसे हम इन्फिनेटिव वर्ब कहते हैं। जब भी कुछ जंगली जानवरों ने उन पर हमला करने की कोशिश की, वे सभी एकजुट हो जाते और उनका पीछा करते थे। Whenever some wild animals try to attack them, all of them got together and chased them away. जंगल में एक बड़ा शेर रहता था। There lived a big lion in the forest, जो गायों को मारने और खाने की इच्छा रखता था। Who wished to kill and eat cows. यहाँ पर वर्ड है इच्छा रखना, जिसकी इंग्लिश होती है विश, एंड जिसका second and third form wished होगा। Who wished to kill and eat cows, जो गायों को मारने और खाने की इच्छा रखता था। जब भी शेर ने गायों में से किसी एक पर हमला करने की कोशिश की, जब भी मतलब whenever, whenever the lion try to attack any one of the cows, सभी गायों ने एकजुट होकर शेर से लड़ाई की। All cows united together and fought with the lion. All cow, all cows united together मतलब सभी गायों ने एकजुट होकर, फाउट विद द lion, शेर से लड़ाई की। लड़ाई करना की इंग्लिश होती है फाइट, जिसका भी टू होगा फाउट। हालांकि शेर गायों की तुलना में अधिक शक्तिशाली था, लेकिन वह उनकी एकता के सामने नहीं टिक सकता था। Though the lion had more strength than that of the cows. एकता को इंग्लिश में यूनिटी कहते हैं। The lion had more strength मतलब शेर अधिक शक्तिशाली था। किसकी तुलना में? गायों की तुलना में। Though the lion had more strength than that of the cows, लेकिन बट वह उनकी एकता के सामने नहीं टिक सकता था। But he could not stand in front of their unity. जब भी सेंटेंस में सकता था, सकती थी, सकते थे आया हो तो हम यूज करेंगे कुड का, और यह सेंटेंस निगेटिव का होने के कारण यूज होगा नॉट का। He could not stand in front of their unity, वह उनकी एकता के सामने नहीं टिक सकता था।
वह समझ गया, ही अंडरस्टूड। समझना की इंग्लिश होती है अंडरस्टैंड, जिसका भी टू होगा अंडरस्टूड। और यह सेंटेंस पास्ट इंडेफिनिट का होने के कारण स्ट्रक्चर होगा subject plus V two plus object. वह समझ गया, ही अंडरस्टूड कि जब तक वह एकजुट होंगे उनमें से किसी एक को मारना उसके लिए संभव नहीं था। That it was not possible for him kill any one of them as long as they are united. कुछ दिनों के बाद, आफ्टर अ फ्यू डेज, चारों गायों के बीच कुछ विवाद हो गया। The four cows had some disputes among them. विवाद का इंग्लिश डिस्प्यूट होता है। वे अकेले रहने लगे और अलग-अलग चरने लगे। And they started living alone and grazing separately. अकेला को इंग्लिश में अलोन कहते हैं और अलग-अलग के लिए वर्ड यूज किया गया है separately. And they started living alone, वे अकेले रहने लगे, एंड ग्रेजिंग सेपरेटली, और अलग-अलग चरने लगे। जब शेर को यह पता चला, when the lion found out, यहाँ पर फ्रेज यूज किया गया है फाइंड आउट, जिसका मतलब होता है पता चलना, और पास्ट का सेंटेंस होने के कारण फाइंड का फाउंड हो जाएगा, मतलब वर्ब की सेकेंड फॉर्म का यूज करेंगे। When the lion found out, जब शेर को यह पता चला, उसने सोचा, ही थॉट, सोचना की इंग्लिश होती है थिंक, जिसका भी टू होगा थॉट। उसने सोचा, ही थॉट कि गायों पर हमला करने का यह एक अच्छा समय है। That it is a good time to attack the cows. एक के बाद एक, वन आफ्टर द अदर, सभी गायों की मौत शेर के हाथ हुई। All cows dead in the hands of the lion, क्योंकि उनमें कोई एकता नहीं थी। As there was no unity among them. Moral of a story, strength in unity, एकता में मजबूती। ये था story the lion and the cows का। इस तरह के और भी इंग्लिश से रिलेटेड स्टोरी देखना चाहते हो तो हमारे ASKS English चैनल को आज ही सब्सक्राइब करो, जहां डेली इंग्लिश से रिलेटेड वीडियो अपलोड किया जाता है। Thanks for watching ask English.